दोस्तों, अगर आप इंतज़ार किए बैठे थे कि कब लैपटॉप सस्ते होंगे और कब हम एक बढ़िया सा कम बजट के अंदर गेमिंग लैपटॉप खरीद के बढ़िया बढ़िया गेम्स खेलें, तो जो इंतज़ार की घड़ियां हैं वो ख़त्म होती है, क्योंकि इस festive season मतलब Navratri Diwali में इंडिया के हर मेजर प्लेटफॉर्म Amazon, flipkart सबके ऊपर बड़े बड़े सेल आने वाले हैं, बड़े बड़े Deals आने वाले हैं। अब ये जो गेमिंग लैपटॉप है ये वेबसाइट्स के ऊपर इतने सारे अलग अलग मॉडल अवेलेबल हैं कि लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपकी हेल्प करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। चार बढ़िया गेमिंग लैपटॉप मैंने इस मेरे लैपटॉप के ऊपर निकाल के रखे हैं। तो फटाफट से लैपटॉप पे शिफ्ट हो जाते हैं और बात करते हैं कुछ बढ़िया गेमिंग Laptops की। Let's go. Guys, जो पहला ऑप्शन मैंने पिक किया है that is Lenovo का IdeaPad Gaming 3। ये इंटेल के core i five eleven generation C P U के साथ में आता है। जो डिस्प्ले है वो फुल एच डी है, मतलब टेन एटी पी है, I P S display है, आठ जी बी रैम मिलती है, पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी मिलती है। जो ग्राफिक्स कार्ड लगा हुआ है वो काफ़ी अच्छा है, हालांकि जनरेशन थोड़ा पुराना है बट ग्राफिक्स कार्ड काफ़ी दमदार है। तो ये है चार जी बी का एनवीडिया जी टी एक्स 1650। जो इसका डिस्प्ले है वो one twenty hertz refresh rate के साथ में आता है। बाकी विंडोज़ 11 डला हुआ है, थ्री मंथ्स का आपको गेम पास और ये सारी चीज़ें मिलती हैं। इसका जो कीबोर्ड है वो सही मायने में मुझे काफ़ी पसंद आया, क्योंकि पहली बात तो ये एक बैकलिट कीबोर्ड है और साथ में इसके जो कीज़ हैं वो बिल्कुल दूर दूर हैं, स्पेस्ड आउट हैं। जो एरो कीज़ हैं वो भी प्रॉपरली बने हुए हैं, बड़े कीज़ हैं। जो न्यूमेरिक कीपैड है वो भी प्रेजेंट है और इसका जो बैकलाइट है वो फ़िलहाल मोनोक्रोम है। इसमें एक ऑप्शनल RGB वाला मॉडल भी आता है जिसकी कीमत थोड़ी सी ज़्यादा होती है। कीमत की अगर हम बात करें तो अभी ये लगभग छप्पन सत्तावन हज़ार के आसपास का है। जो भी लेटेस्ट Discounts आएंगे, Deals आएंगे और कार्ड Offers आएंगे, उनको अप्लाई करने के बाद में ये लैपटॉप आपको लगभग 55,000 के आसपास मिल सकता है, जहाँ पे ये एक बहुत ही अच्छा वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन है। एक बार इसका जो लुक है वो देख लेते हैं, तो कुछ इस तरह से लुक है। ये RGB कीबोर्ड देख के धोखा मत खाइए, क्योंकि ये वाला जो पर्टिकुलर मॉडल है उसमें RGB कीबोर्ड नहीं है। तो कई बार हम शॉपिंग करते वक्त कंफ्यूज हो जाते हैं और गलत प्रोडक्ट जो है वो हमारे घर के ऊपर आ जाता है। तो लुक कुछ इस तरह से आपको मिलता है। प्राइस फ़िलहाल जो है मैं सेल स्टार्ट होने के पहले रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो अपडेटेड प्राइस जो भी है वो कम्युनिटी पोस्ट या फिर शॉर्ट्स वीडियो बना के मैं चैनल के ऊपर डाल दूंगा। उसके लिए वो जो सब्सक्राइब वाला बटन है उसको जाके ज़रूर दबाइए। अब ये जो लैपटॉप है गाइज, इसके पोर्ट्स वगैरह मैंने चेक कर लिए हैं, तो पोर्ट्स भी इसमें ठीक ठाक हैं, एच डी एम आई है, यू एस बी है। ओवरऑल यहाँ पे जो कंप्लीट कनेक्टिविटी है वो प्रॉपर है। तो पचपन हज़ार में एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। आइए चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की ओर। और जो नेक्स्ट ऑप्शन है गाइज, this is HP का विक्टस। ये जो लैपटॉप है ये Ryzen 5 5600H CPU के साथ में आता है और ये जो H series होती है ये हाई परफॉर्मेंस सीरीज़ होती है Ryzen CPU के अंदर। जो डिस्प्ले है ये खास है 16.1 इंच का, तो डिस्प्ले के ऊपर हम थोड़ा सा बाद में आते हैं, पहले बाकी चीज़ें देख लेते हैं। डिस्प्ले का जो रिजोल्यूशन है गाइज ये फुल एच डी है, मतलब टेन एटी पी है। आठ जी बी रैम आपको मिलती है, पाँच सौ बारह जी बी एस एस डी मिलती है और यहाँ पे जो ग्राफिक्स कार्ड है वो टीम रेड की तरफ से है, मतलब ये है ए एम डी का Radeon R X fifty five hundred M. तो अगर आप टीम रेड से जुड़ना चाहते हैं तो ये वाला लैपटॉप आप ले सकते हैं। फ्लिकर फ्री डिस्प्ले है, विंडोज़ 11 डला हुआ है, एम एस ऑफिस और ये सब चीज़ें नॉर्मल हैं। एक बार लुक देख लेते हैं तो लुक जो है हमेशा एच पी का बहुत ही स्लीक रहा है, एक मैट ग्रे टाइप का फिनिश है और दिखने में जो लैपटॉप है वो मुझे काफ़ी खूबसूरत लगा। लेकिन हमेशा की तरह जो एच पी है वो कहीं ना कहीं थोड़ी गड़बड़ कर ही देता है। अब यहाँ पे लिखा है गेमिंग लैपटॉप और गेमिंग लैपटॉप के कीबोर्ड के जो एरो कीज़ है वो छोटे-छोटे करके पिचका दिए। भाई अगर गेमिंग लैपटॉप है तो कीज़ बड़े देने चाहिए थे। तो एक छोटी-छोटी अनॉयंस जो है वो यहाँ पे मैं हमेशा आपको पिक करके बताता हूँ। बाकी सारी चीज़ें नॉर्मल है। एक बार मुझे इसके जो पोर्ट्स हैं वो देखने हैं because connectivity is very important for gaming. तो यहाँ पे हम देख लेते हैं इसमें जो पोर्ट्स हैं वो कौन-कौन से लगे हुए हैं। तो पोर्ट्स कहाँ पे हैं भाई, let me see the ports. यहाँ पे हैं इसके पोर्ट। तो आप देखिए यहाँ पे जो पोर्ट का सिलेक्शन है वो बिल्कुल पूरा है। लैन आपको मिलता है वायर्ड गेमिंग के लिए, एच डी एम आई है, यू एस बी टाइप ए है, टाइप सी है, आपको कार्ड रीडर मिलता है, हेडफोन जैक मिलता है। और दूसरे साइड में भी आपका favourite gaming keyboard and mouse लगाने के लिए दो यू एस बी पोर्ट मिलते हैं। मतलब कुल मिला के चार यू एस बी पोर्ट, एक एच डी एम आई, साथ में लैन पोर्ट। और वो डिस्प्ले की हम बात कर रहे थे ना कि डिस्प्ले में कुछ खास है, तो गाइज़ यहाँ पे जो इसका डिस्प्ले है वो देखिए, इस डिस्प्ले में क्या किया है कि ये जो डिस्प्ले है ये साइज़ में काफ़ी बड़ा है और इसके जो बेजल्स हैं वो बेजल्स कर दिए हैं छोटे। ये देखिए यहाँ पे बताया है। तो नॉर्मली जो 15.6 इंच का जो लैपटॉप होता है लगभग उस फॉर्म फैक्टर में आपको बेजल्स छोटे करके वीवेबल एरिया बड़ा मिलता है। लगभग 16 इंच की स्क्रीन है, एकदम नैरो बेजल्स है, दिखने में बहुत ही स्लीक है। डिस्प्ले के साथ ही साथ मतलब विजुअल के साथ ही साथ इसका जो ऑडियो है वो भी अच्छा है, जो कि बी एंड ओ की तरफ से आता है। पहले एच पी जो ऑडियो देता था वो बीट्स का देता था, मेरे लैपटॉप में बीट्स का है, अभी यहाँ पे ऑडियो आता है बी एंड ओ की तरफ से। तो ये छोटे-छोटे अनोइंग या गेमिंग कीबोर्ड वाले कीज़ अगर आप सहन कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे भी एच पी ने तारीफ़ें की हैं, लिखा है स्पेस्ड आउट, लेकिन कीज़ प्रैक्टिकली छोटे दे दिए। तो ये अनॉयंस अगर आपको मंजूर है या फिर अगर आप एक्सटर्नल कीबोर्ड लगा के गेमिंग करते हैं तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। आइए चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की ओर। गाइज ये है Asus का TUF Gaming A15। और जब भी हम इमेजिन करते हैं कि यार गेमिंग लैपटॉप कैसा होना चाहिए, हैवी ड्यूटी, रगेड, हट्टा कट्टा, मोटा, भारी, बिल्कुल उसी तरह का लैपटॉप जो है वो यहाँ पे मैंने पिक किया है।
ये 15.6 इंच के डिस्प्ले के साथ में आता है जो कि फुल एचडी है। रिफ्रेश रेट काफ़ी अच्छा है 144 हर्ट्ज़, मतलब अगर आप कॉम्पिटिटिव गेमिंग करते हैं, पॉइंट एंड शूट गेम्स खेलते हैं तो रिस्पॉन्स टाइम बहुत अच्छा रहेगा। सीपीयू वैसे अच्छा है, राइजन 7 है, लेकिन थोड़ा सा पुराने जनरेशन का है। हालांकि इसको आप कमज़ोर मत समझिए क्योंकि ये है राइजन 7 4800H। जो यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड है, क्योंकि भाई गेम तो ग्राफिक्स कार्ड पे ही चलेंगे ना, the most important part is graphics card. तो इस लैपटॉप का ग्राफिक्स कार्ड बहुत स्ट्रॉन्ग है, उसकी वजह से मैंने इसको आज के इस लिस्ट के अंदर पिक किया। तो जो ग्राफिक्स कार्ड है ये है GeForce RTX, जी हाँ, this is not GTX, this is RTX 3050, latest graphics card है, काफ़ी अच्छा है। रैम भी भरपूर है, सोलह जी बी, पाँच सौ बारह जी बी की आपको एस एस डी मिलती है, विंडोज़ 11 डला है, ऑफिस ब्लैक डला हुआ है। और वो हट्टे कट्टे लुक की मैं बात कर रहा था ना, तो ये देखिएगा इसका जो लुक है इमीडिएटली बहुत ही अच्छा है, 100% गेमर वाला लुक है। सब जगह आपको जो है यहाँ पे वेंट्स मिलेंगे, मैश मिलेगा, ब्रश्ड एल्यूमिनियम फिनिश मिलेगा, कीबोर्ड भी काफ़ी अच्छा है। तो ओवरऑल एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, लेकिन इसका जो प्राइस है अगर आपको ये 70 के नीचे मिलता है Offers वगैरह लगा के, तब आप इसको ले सकते हैं। 71 72 में ये वाला जो राइजन फोर्थ जनरेशन वाला जो लैपटॉप है इसको मैं रेकमेंड नहीं कर सकता। आइए चलते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की ओर। गाइस जो नेक्स्ट ऑप्शन मैंने पिक किया है वो है एसर का नाइट्रो 5 गेमिंग लैपटॉप। ये 11th generation Intel core i5 के साथ में आता है, जो कि एक हेक्स कोर प्रोसेसर है। डिस्प्ले भी काफ़ी अच्छा है, full H D with one forty four hertz. RAM is eight G B, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी मिलती है और जो ग्राफिक्स कार्ड है वो भी रिस्पेक्टेबल है, एनवीडिया का G T X sixteen fifty. Pricing फ़िलहाल काफ़ी अच्छी है और डिस्काउंट वगैरह लगा के ये और भी सस्ता हो जाएगा। ये जो आठ जी बी मॉडल है इसके अंदर एक सोलह जी बी का भी ऑप्शन है, तो आप देख लीजिए, अगर आपको सोलह जी बी वाला लेना है तो आप वो ले सकते हैं या फिर आप इसको अपग्रेड कर सकते हैं। जी हाँ, ये जो लैपटॉप है इसका अपग्रेडेबिलिटी मुझे बहुत ही पसंद आया। तो अपग्रेडेबिलिटी क्या है देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो रैम है ये डी डी आर फोर है और इसके अंदर दो रैम स्लॉट है, मतलब आप इसको बत्तीस जी बी तक अपग्रेड कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे जो एस एस डी है उसको भी आप अपग्रेड कर सकते हैं। तो ओवरऑल अपग्रेडेबिलिटी इसकी अच्छी है, आपके ऊपर है रैम आपको आठ जी बी वाला लेना है या सोलह वाला लेना है। लुक है वो देख लीजिएगा, इस बजट में पहली बार यहाँ पे RGB कीबोर्ड दिया है, तो आप देख सकते हैं कीबोर्ड का लुक काफ़ी अच्छा है और जो पोर्ट्स हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं, मतलब दो यू एस बी पोर्ट है, ऑडियो जैक है और एच डी एम आई आउटपुट और ये सब है, मतलब फुल्ली सेटिस्फाइड कनेक्टिविटी यहाँ पे ऑप्शन है। बजट भी अच्छा है। अगर मुझे आज के ज़माने में एक गेमिंग लैपटॉप लेना होता इस Diwali सेल के आसपास तो मैं शायद यही वाला लेता। अगर आपको लेना है तो इन सभी लैपटॉप के बाइंग लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। जब भी आप लैपटॉप परचेस करें मेरे दिए गए Affiliate Links से ही परचेस करें। और अगर आप कुछ और कैटेगरी के लैपटॉप देखना चाहते थे, भाई बजट के अंदर कुछ बताइए, ऑफिस यूज़ के लिए बताइए, तो आपके स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे कुछ कार्ड्स आएंगे।
इन कार्ड्स को क्लिक करके आप और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के ऊपर जा सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही guys, take care and have a nice day.